Hello everyone, welcome back to Coachify. आज हम डिस्कस करने वाले हैं RSEB AE और JE के लिए General Knowledge and Everyday Science के टोटल 48 मिक्स क्वेश्चंस। ये पार्ट 2 होने वाला है। पार्ट 1 ऑलरेडी डाला है 48 क्वेश्चंस का, नहीं देखा होगा तो वो ज़रूर जाकर देख लीजिए। आज का जो सेशन होने वाला है उसमें 48 और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होने वाले हैं। जैसे कि आपका सिलेबस है उसी वे से आज का जो सेशन है वो फ्रेम किया हुआ है, तो आपको कंप्लीट एंड तक अच्छे से देखना होगा। इसके अलावा एक रिक्वेस्ट काफ़ी ज़्यादा आ रही थी चैनल पे कि मैम पीडीएफ अपलोड कीजिए। पीडीएफ आपको मिल जाएगा। RSEB AE और JE का जिस दिन एग्जाम डेट रिलीज़ हो जाएगा उसके बाद से आपको पीडीएफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पीडीएफ पे काम चालू है। पीडीएफ जो है वो आपको अच्छे से कंपाइल करके मिलने वाला है। जैसे ही एग्जाम डेट आ जाती है उसके बाद आपको डेफिनेटली पीडीएफ मिलेगा। सो आपको उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना है। TELEGRAM Channel पे नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, डेफिनेटली मिलेगा जैसी ही डेट रिलीज होती है उसके बाद। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं सेशन को और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। तो आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, who is appointed as a new chairman of Rajasthan Staff Selection Board. Rajasthan Staff Selection Board के नए चेयरमैन को अपॉइंट किया गया, तो वो कौन बने हैं? ऑप्शन डी हरि प्रसाद शर्मा जो है वो राजस्थान स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड के नए चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 2, which fort is famous by the name of Chintamani? कौन सा फोर्ट जो है वो चिंतामणि के नाम से फेमस है? आंसर हो जाएगा आपका option C Junagadh fort. Junagadh fort जो है जो कि बीकानेर में है, जो कि चिंतामणि के नाम से भी फेमस है, आपको ये ध्यान में रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। बढ़ते आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, who is known as the iron man of Rajasthan? Iron man of Rajasthan किसे बोला जाता है? ऑप्शन सी दामोदर लाल व्यास जो है उन्हें आयरन मैन ऑफ राजस्थान बोला जाता है, जो कि टोंक डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 4, which of the following lakes in Udaipur has two islands named Jagmandir and Jagniwas in it? Udaipur का कौन सा लेक है जहां पर टू आइलैंड्स है, जगमंदिर एंड जगनिवास? ठीक है, आंसर हो जाएगा option A lake Pichola. Lake Pichola में एक्चुअली 4 आइलैंड्स है, जगनिवास, जगमंदिर, मोहन मंदिर एंड अरसीविलास। तो उनमें से दो ये जो आइलैंड्स के नाम दिए थे तो ये कहाँ पर है पूछा जा रहा था हमें, तो उस लेक का नाम है लेक पिचोला। ऑप्शन ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी के साथ ये ध्यान में रखना है कि जयसमंद लेक जो है उसे ढेबर लेक भी बोला जाता है। एंड फतेह सागर जो लेक है ये एक आर्टिफिशियल लेक है जो कि महाराणा फतेह सिंह जो थे उदयपुर के, उनके नाम पर इसका नाम रखा गया था। ठीक है, और लेक उदय सागर जो है इन इसको बिल्ड किया था महाराणा उदय सिंह ने। और ढेबर लेक तो मैंने आपको बताया कि जयसमंद को ही ढेबर लेक बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 5, which student of Rajasthan has received the Prime Minister National Children's Award 2021? Rajasthan के कौन से स्टूडेंट है जिन्होंने हासिल किया है Prime Minister National Children Award 2021 का? आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आनंद कुमार। आनंद कुमार जो है उन्हें वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं जिन्हों, जिनको Prime Minister National Children Award 2021 का मिला। टोटल ये 32 स्टूडेंट्स को दिया गया ये पुरस्कार।
जिनमें से आनंद कुमार जो है वो राजस्थान से बिलोंग करते हैं, इसलिए आपको ये ध्यान में रखना होगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, to eliminate India's border area with Pakistan in Rajasthan, Rajasthan government has signed a MOU with which organization to establish ultra mega renewable energy power park? तो आंसर हो जाएगा आपका option E, both A and C. A S E C I, S E C I का फुल फॉर्म क्या होता है? Solar energy corporation of India. And C का होता है एन टी पी सी का फुल फॉर्म होता है national thermal power corporation of India. ठीक है, तो रिन्यूएबल पार्क को एलिमिनेट करने के लिए राजस्थान गवर्नमेंट ने जो एमओयू साइन किया है वो एनटीपीसी और एसईसीआई के साथ किया है, ताकि वो एक रिन्यूएबल एनर्जी पार्क एस्टैब्लिश कर सके। और इस पार्क की जो कैपेसिटी होने वाली है वो होने वाली है 8000 मेगावाट की। तो आपको ये ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसकी जो कैपेसिटी होगी वो 8000 मेगावाट की होगी। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 7, as per the Rajasthan state budget 2021 the maximum rupees comes from which of the following sources? जो राजस्थान बजट अनाउंस हुआ 2021 का, उसमें सबसे ज़्यादा जो पैसा आता है वो कौन से माध्यम से आता है ये पूछा जा रहा है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, इंटरनल बोरोइंग। अब आपको एक की पॉइंट में नजर आ रहा होगा कि बजट में जो पैसा आया है, हम, हमें जो पैसा मिलता है राजस्थान बजट में जो पैसा आया है वो कहाँ से सबसे ज़्यादा आया है। तो इंटरनल बोरोइंग मतलब क्या होता है? आंतरिक उधार। ठीक है, जो हम अन-, उधारी लेते हैं आंतरिक, उससे आता है 26.51%। इसके बाद आता है शेयर इन सेंट्रल टैक्स, वहाँ से आता है 15.99%। Then state goods and service tax, मतलब कि जो state goods and service tax है वहाँ से आता है 15.02%। यूनियन ग्रांट से आता है 14.54%, सेल्स टैक्स से आता है 9.09%, non revenue, non tax revenue से आता है 7.06, अदर टैक्सेस से आता है 3.92 एंड टैक्स ऑन व्हीकल से आता है 2.59। तो आपको मोस्टली जो ध्यान में रखना है, आपको पूछा जा सकता है यही कि मैक्सिमम पैसा कहाँ से आता है, ठीक है, या फिर लीस्ट पूछा जा सकता है कि सबसे कम पैसा हमें कहाँ से आता है, तो टैक्स ऑन व्हीकल से आता है। तो आपको मैक्सिमम और लीस्ट भी ध्यान में रखोगे तो भी चलेगा, ये चार्ट को आपको ध्यान में रखना होगा। और कितना आता है? 26.51 आता है इंटरनल बोरोइंग से, मतलब कि आंतरिक उधारी से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 8, what is the name of the first transgender who was inducted into Rajasthan police? Answer हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, गंगा कुमारी। गंगा कुमारी ये पहली ट्रांसजेंडर है जो कि राजस्थान पुलिस में भर्ती हुई, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा, ये पहली ट्रांसजेंडर है गंगा कुमारी। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 9, which of the following is the most popular folk dance of the Kanjar tribe? Kanjar tribe का मोस्ट पॉपुलर जो फोक डांस है वो कौन सा है? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, चक्री। चक्री डांस फॉर्म जो है वो कंजर ट्राइब का मोस्ट पॉपुलर फोक डांस है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, who was the first female governor of Rajasthan? Rajasthan की पहली फीमेल गवर्नर कौन अपॉइंट हुई? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए प्रतिभा पाटिल, जो कि हमारी इंडिया की प्रेसिडेंट भी रह चुकी है 2007 से 2012 के बीच में, और ये राजस्थान की पहली गवर्नर रह चुकी है, राज्यपाल, गवर्नर मतलब कि राज्यपाल रह चुकी है ये पहली राजस्थान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, which of the following is not true about the final phase of the integration of the Rajasthan? क्या बोला जा रहा है कि जब इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान किया गया उसके फाइनल फेज में जो भी चीज़ें हुई तो कुछ ऑप्शंस हमें गिवन है, इनमें से कौन सी चीज़ जो है वो करेक्ट नहीं है ये पूछा जा रहा है। अगर आपने मेरा वीडियो देखा होगा इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान का तो आप इसका आंसर बहुत जल्दी कर दोगे, ठीक है। ऑप्शंस रीड करते हैं और आंसर पता करते हैं। ऑप्शन ए है Sunel Tappa was included in Rajasthan, yes correct, ये मध्य प्रदेश का था सुनील टप्पा जिसे राजस्थान में लाया गया, तो ये करेक्ट हो जाएगा। Ajmer and Merwara region included in Rajasthan, ये भी करेक्ट है, अजमेर और मेरवाड़ा को इंक्लूड किया गया राजस्थान में। सी है Sironj was included in Rajasthan, नहीं, सिरोंज डिस्ट्रिक्ट जो, जो था उसे मध्य प्रदेश को दिया गया, राजस्थान में इंक्लूड नहीं किया गया, इसलिए ये गलत हो जाएगा। डी है Abu Dilwara region included in Rajasthan, ये भी करेक्ट है, अबू और दिलवाड़ा जो था उसे इंक्लूड किया गया था राजस्थान में। और option E none of this, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाए, रॉन्ग हो जाएगा, मतलब कि वो करेक्ट नहीं है फाइनल फेज के लिए। क्यों? क्योंकि सिरोंज जो था उसे मध्य प्रदेश में ऐड किया गया था, ठीक है, उसे राजस्थान में नहीं इंक्लूड किया गया था, ठीक है। तो जो हुआ था फाइनल फेज ऑफ, अ, राजस्थान के इंटीग्रेशन में वो था कि सुनील टप्पा को एमपी से लाया गया था, अजमेर मेरवाड़ा का मर्जअप किया गया था, अबू दिलवाड़ा का भी मर्जअप करके राजस्थान में लाया गया था, ठीक है। ये जो था ये सेवेंथ स्टेज था, फाइनल स्टेज था यूनिफिकेशन ऑफ राजस्थान का, जो कि कंप्लीट हुआ था फर्स्ट ऑफ नवंबर 1956 को। और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अगर आप जानना चाहते हो तो आपको वो वीडियो जाके देखना होगा, आपके सारे डाउट्स अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, who is known as Gandhi of Rajasthan? Gandhi of Rajasthan किसे बोला जाता है? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, गोकुल भाई दौलतराम भट्ट को गांधी ऑफ राजस्थान बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, which city of Rajasthan host the world famous Urs festival every year? Rajasthan की कौन सी सिटी में उर्स फेस्टिवल को मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अजमेर में उर्स फेस्टिवल को मनाया जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा फेमस फेस्टिवल है तो आपको ध्यान में रखना होगा। ये फेस्टिवल जो मनाया जाता है ये जो मोइनुद्दीन चिश्ती थे इनकी डेथ एनिवर्सरी के दिन मनाया जाता है। तो इस साल उनकी 809th डेथ एनिवर्सरी थी फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी 2021 को 809th एनिवर्सरी पे उर्स फेस्टिवल को मनाया गया, ठीक है। बढ़ते हैं आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 14, Who among the following has won in as the chief minister for highest number of times in Rajasthan? तो राजस्थान में जो चीफ मिनिस्टर सबसे ज़्यादा बार बने उनके बारे में पूछा जा रहा है, तो वो थे ऑप्शन डी मोहनलाल सुखाड़िया। मोहनलाल सुखाड़िया जो है वो सबसे ज़्यादा बार राजस्थान के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, वो 4 बार राजस्थान के चीफ मिनिस्टर थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 15, What is the name of the portal which gives the information about all the government schemes of Rajasthan? इस पोर्टल का नाम क्या है जो राजस्थान की जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम्स है उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, राजस्थान जन सूचना पोर्टल। ये पोर्टल ऐसा है कि अगर आप इस पे जाओगे और राजस्थान की स्कीम्स के बारे में पता करना चाहोगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये पोर्टल को आपको ध्यान में रखना होगा। राजस्थान जन सूचना पोर्टल जो है उस पे आपको गवर्नमेंट की जो भी स्कीम्स आती है रिलेटेड टू राजस्थान उसकी सारी इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगी। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 16, whom did Mahadji Scindia defeat to conquer the city and fort of Ajmer? Mahadji Scindia ने किसको हराकर अजमेर सिटी को और उस फोर्ट को हासिल किया था? आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए महाराजा विजय सिंह। ये सिंधिया जी ने विजय सिंह को हरा दिया था और अजमेर सिटी को और अजमेर के फोर्ट को हासिल कर लिया था। ठीक है, कॉन्कर कर लिया था। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, which of the following district of Rajasthan have common boundary with Gujarat? Question क्या पूछा जा रहा है, राजस्थान गुजरात के साथ कौन सी कॉमन बाउंड्री शेयर करता है? अब आपको यहाँ पर मैप नजर आ रहा होगा, उस मैप से आप एनालाइज कर सकते हो। सबसे पहले है सिरोही, सी ये गुजरात का मैप है, आपको यहाँ पे नजर आ रहा होगा, और ये आपका सिरोही है, तो ये गुजरात के साथ शेयर कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। Then है डूंगरपुर, डूंगरपुर भी जो है वो राजस्थान गुजरात के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है, that means ये भी करेक्ट हो जाएगा। Then है प्रतापगढ़, प्रतापगढ़ जो है वो है क्या, गुजरात की बाउंड्री को देखो सिर्फ और सिर्फ आप, प्रतापगढ़ है वहां पर नहीं, प्रतापगढ़ जो है वो ऊपर है, that means ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। मतलब ये जो डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का वो गुजरात के साथ अपनी बाउंड्री नहीं शेयर कर रहा है। लास्ट है बंसवाड़ा, बंसवाड़ा अगर आप देख रहे हो तो बंसवाड़ा जो है वो डूंगरपुर के नीचे है एंड वो गुजरात के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रहा है। That means 1, 2 and 4 जो है वो तीन डिस्ट्रिक्ट्स राजस्थान की गुजरात के साथ अपनी बाउंड्री शेयर कर रही है। इसके अलावा और भी है, आप इस मैप से देख सकते हो। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो जाएगा, option C 1, 2 and 4। Next question है question number 18, name the minerals which are 100% produce in Rajasthan. इनमें से कौन सा मिनरल है या फिर कौन से मिनरल्स है जो कि राजस्थान में 100% प्रोड्यूस किए जाते हैं? तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जैस्पर एंड वेल्स्टोनाइट ये जो है ये 100% राजस्थान में प्रोड्यूस किए जाते हैं और राजस्थान को म्यूजियम ऑफ मिनरल्स भी बोला जाता है। बहुत सारे ऐसे मिनरल्स हैं जिसकी वजह से जो राजस्थान में प्रोडक्शन होता है मिनरल्स का उसकी मोनोपोली है, ठीक है, जैसे कि लीड हुआ, जिंक हुआ, सिल्वर हुआ, जैस्पर हुआ, वेल्स्टोनाइट हुआ और भी काफ़ी सारे मिनरल्स हैं जो कि, जिसकी राजस्थान पे मोनोपोली है। क्यों? क्योंकि राजस्थान उसका जो प्रोडक्शन करता है वो सबसे ज़्यादा करता है। तो इसका जो आपको ध्यान में रखना होगा, इस ऑप्शंस में जो था वो जैस्पर और वेल्स्टोनाइट था, इसलिए हमने ऑप्शन ए आंसर मारा, बट आपको और भी ऑप्शंस पूछे जा सकते हैं, तो आपको ध्यान में रखना होगा कि राजस्थान में कौन से मिनरल्स की मोनोपोली है। आप एक बार सर्च करके देख लीजिए तो आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि राजस्थान कौन कौन से मिनरल्स को प्रोड्यूस करता है। एक्चुअली राजस्थान जो है वो बहुत सारे मिनरल्स को प्रोड्यूस करता है, ठीक है, इसलिए राजस्थान को म्यूजियम ऑफ मिनरल्स भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 19, what is the name of the guru of Khwaja Moinuddin Chishti? जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती थे उनके गुरु का नाम क्या है? तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी ख्वाजा उस्मान हारूनी उनके गुरु का नाम था। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। और ये जो दरगाह थी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ये अजमेर में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 20, who is the chief justice of Rajasthan high court? Rajasthan high court के चीफ जस्टिस कौन है? तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी इंद्रजीत महांती। इंद्रजीत महांती जो है वो चीफ जस्टिस है राजस्थान के हाई कोर्ट के और ये थर्टी सेवेंथ चीफ जस्टिस है राजस्थान हाई कोर्ट के, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा। और इससे पहले वो बॉम्बे हाई कोर्ट के जज रह चुके हैं, ठीक है। इन्हें अक्टूबर में अपॉइंट किया गया लास्ट ईयर अक्टूबर में, तो बन सकता है ये क्वेश्चन, इसलिए मैंने आपके लिए डाला हुआ है कि अगर पूछा गया कि एट प्रेजेंट या फिर current chief justice of Rajasthan high court कौन है, तो वो है इंद्रजीत मोहंती महांती। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21, IAF मतलब Indian Air Force and which of the following country have held sixth edition of Air Force exercise named Garuda in Rajasthan recently? तो इंडियन एयरफोर्स ने कौन से कंट्री के साथ अपना छठवां एडिशन वाला air force exercise Garuda recently Rajasthan में हेल्ड किया? आंसर क्या हो जाएगा? Option A France. गरुड़ा जो होता है वो इंडिया और फ्रांस के बीच में ये एक्सरसाइज होती है। तो इंडियन एयरफोर्स ने French air and space force के साथ छठवां एडिशन गरुड़ा राजस्थान में रिसेंटली हेल्ड किया। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन ए फ्रांस। तो ध्यान में रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 22, the speed of wind is measure by. जो विंड की जो स्पीड होती है वो किससे मेजर की जाती है? ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, एनीमोमीटर।
एनीमोमीटर से जो विंड की स्पीड है वो मेजर की जाती है। ये एक डिवाइस होता है जो कि ये हवा की स्पीड और डायरेक्शन को मेजर करता है एनीमोमीटर। तो आपको ये ध्यान में रखना है। स्पीडोमीटर जो होता है वो व्हीकल की स्पीड को मेजर करता है। एंड एक्सेलरोमीटर क्या होता है? It is a tool that measure proper acceleration. ये प्रॉपर एक्सेलरेशन को मेजर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 23, border security force has organised operation Sard Hawa on the western international border of which state? Border security force मतलब कि बीएसएफ ने ऑर्गेनाइज किया है operation Sard Hawa on the western international border of which state? कौन से स्टेट के ऊपर उन्होंने ऑपरेशन सर्द हवा को ऑर्गेनाइज किया? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई राजस्थान। राजस्थान स्टेट ने किया है ये ऑपरेशन सर्द हवा को ऑर्गेनाइज, ठीक है। और कौन सी बॉर्डर पर? जैसलमेर की बॉर्डर पर इसे ऑर्गेनाइज किया गया है, ठीक है। बीएसएफ के डायरेक्टर जनरल कौन है? राकेश अस्थाना। और बीएसएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। तो ये भी आपको ध्यान में रखना होगा। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 24, which of the following is the constituency of current chief minister of Rajasthan? सबसे पहले तो राजस्थान के करंट चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। पूछा क्या गया क्वेश्चन में कि उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है? उनकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो है सरदारपुरा जोधपुर। तो ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 25, the entrance of which of the following fort is known as Naulakha Darwaza? ऐसा कौन सा फोर्ट है जिसके एंट्रेंस को नौलखा दरवाजा बोला जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका option A Ranthambore fort. Ranthambore fort का जो दरवाजा है उसे नौलखा दरवाजा बोला जाता है, उसकी एंट्रेंस को, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 26, to which of the following tribe is Terah Tali dance related to? Terah Tali जो डांस फॉर्म है वो कौन से ट्राइब से बिलोंग करता है, कौन से ट्राइब से रिलेट करता है? आंसर हो जाएगा option D Kamar tribe. Kamar tribe से ये रिलेट करता है तेरह ताली। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 27, who is appointed as a fifteenth chairman of state human right commission in Rajasthan? Rajasthan का जो स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन है उसके फिफ्टींथ चेयरमैन अपॉइंट हुए हैं, तो उनका नाम है option A G K Vyas. G K Vyas बने हैं राजस्थान के स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन और ये बने उसके फिफ्टींथ चेयरमैन। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 28, enzymes are made up of dash. Answer हो जाएगा अमीनो एसिड्स। एंजाइम्स जो है वो अमीनो एसिड से बनते हैं। एंजाइम्स क्या करते हैं? Enzymes help in process like digestion, blood clotting and hormone production, ठीक है। तो एंजाइम्स हमें डाइजेशन के लिए, ब्लड क्लॉटिंग के लिए, हार्मोन्स के प्रोडक्शंस के लिए मदद करते हैं, जो कि अमीनो एसिड से बनते हैं। इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? Option C.
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 29, first chairman and deputy chairman of Rajasthan Vidhan Sabha were. तो राजस्थान विधानसभा के सबसे पहले चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन कौन बने थे? आंसर हो जाएगा option A Narottam Lal Joshi and Lal Singh Shekhawat. ये बने तो नरोत्तम लाल जोशी जो थे वो फर्स्ट चेयरमैन थे एंड लाल सिंह शेखावत जो थे वो फर्स्ट डिप्टी चेयरमैन थे विधानसभा के। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। Question number 30, the organism which constantly changes its shape and position is. ऐसा कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो कि अपनी शेप और पोजीशन को कॉन्स्टेंटली चेंज करते रहता है? तो वो हो जाएगा ऑप्शन बी अमीबा। अमीबा जो है, जो कि एक यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है जो कि अपनी शेप को, अपने साइज को, अपनी पोजीशन को कॉन्स्टेंटली चेंज करते रहता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 31, Rajasthan is spread over approximately what percent of the area of India. India का जो एरिया में राजस्थान का जो एरिया है वो कितने परसेंटेज में स्प्रेड है ये पूछा जा रहा है। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 10.4% में उसका जो एरिया है वो स्प्रेड है पूरे इंडिया के मैप में। तो आपको ये ध्यान में रखना होगा, 10.4% इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 32, Which of the following is the major natural source of tartaric acid? Tartaric acid का मेजर नेचुरल सोर्स क्या है? मेजर ये शब्द पूछा है इसलिए आपको ध्यान में रखना होगा। ठीक है, मेजर अगर पूछा जाएगा तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी टैमरिंड, मतलब कि इमली। इमली जो है टार्टरिक एसिड का सबसे मेजर नेचुरल सोर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 33, in which of the following years Pratapgarh was declared the 33rd district of Rajasthan? Rajasthan में टोटल 33 डिस्ट्रिक्ट है, तो प्रतापगढ़ सबसे लास्ट डिस्ट्रिक्ट था राजस्थान का जो कि कौन से साल में डिक्लेयर किया गया? तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 2008। 26 ऑफ जनवरी 2008 को राजस्थान में प्रतापगढ़ को 33rd district घोषित किया गया। ठीक है, तो आपको ये ध्यान में रखना होगा, इंपॉर्टेंट है। In 2008 Pratapgarh was declared the 33rd district of Rajasthan. Next question है question number 34, which of the following is capable of removing unused और डैमेज प्लेटलेट्स? इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है जो कि सक्षम है अनयूज्ड और डैमेज प्लेटलेट्स को रिमूव करने के लिए? तो आंसर हो जाएगा आपका option D bone marrow. Bone marrow की मदद से हम जो डैमेज प्लेटलेट्स है, जो कि अनयूज्ड प्लेटलेट्स है, उसे रिमूव कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 35, what is the scientific name of the state flower Rohida of Rajasthan? Rajasthan को जो स्टेट फ्लावर है वो है रोहिडा।
उसका साइंटिफिक नेम क्या है ये पूछा जा रहा है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी टैकोमिला स्टेनोसिस। कुछ कुछ क्वेश्चंस आप देख रहे होंगे कि मैंने प्रीवियस सेशन में ऑलरेडी इंक्लूड किया एंड मैं फिर से ला रही हूँ आज के सेशन में। क्यों लाया मैंने? मैं चाहती हूँ कि अगर आपने मेरे प्रीवियस सेशंस देखे हैं तो आपको कितना याद है, आप कितना याद कर पा रहे हो, ये इसके लिए मैंने कुछ चार से पाँच क्वेश्चंस जो है प्रीवियस में मैंने जो एक्सप्लेन किए है सेशन में उससे उठा कर लाए हुए हैं। और मैं चाहती हूँ जितने भी अभी तक के मैंने सेशंस डाले वो सारे आप देख लीजिए, उसकी जितनी भी इन्फॉर्मेशन है, जितने भी क्वेश्चंस है वो पूरे याद कर लीजिए, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कवर अप किए हुए हैं और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको टोटल 48 मार्क का राजस्थान में जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आने वाले हैं। तो अभी तक के हमने जितनी इन्फॉर्मेशन डिस्कस की, जितने क्वेश्चंस डिस्कस किए, आपको वो सारे थरली याद होने चाहिए। कुछ दिनों बाद एक आपकी ओवरऑल रिवीजन ली जाएगी, उसमें मैं सारे अभी तक जितना भी पढ़ाया उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन लेकर आऊँगी। उसके लिए मैं आपको बोल रही हूँ कि आपको अभी तक के जितने भी सेशंस हुए आपको सारे अच्छे से याद करने हैं, उसके क्वेश्चंस, जो भी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर की है वो सारी आपको याद करनी है। जैसे कि मैंने static gk के वीडियो में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको बताई है, तो वो सिर्फ वीडियो देख के आपको छोड़ना नहीं है, उसमें सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखनी होगी, ताकि एक जो सेशन आएगा जिसमें आपकी रिविजन ली जाएंगी, कुछ क्वेश्चंस मैं लेकर आऊँगी और उस क्वेश्चंस के माध्यम से हम ये कोशिश करेंगे कि हम कितने क्वेश्चन का आंसर कर पा रहे हैं अभी तक के जितना हमने डिस्कस किया उसके बेसिस पे। ठीक है, तो जल्दी वो सेशन आपको देखने मिलेगा। उससे पहले अगर जिन भी लोगों ने राजस्थान की वीडियो नहीं देखे होंगे तो चैनल पे जाइए, राजस्थान की प्लेलिस्ट ओपन कीजिए, सारे वीडियोस को देखिए। जो चीज़ें इजीली आपको याद हो रही है वो अच्छी बात है, जो नहीं याद हो रही है उसे याद कीजिए, ताकि आने वाले सेशन पे आप मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाए। और अगर आप जितना ज़्यादा याद कर लोगे तो आप एग्जाम में उतने ज़्यादा क्वेश्चन के आंसर मार्क कर पाओगे, क्योंकि हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं सारे all in all important questions हैं। ठीक है, सो ये मैंने बताया था आपको ऑलरेडी कि रोहिडा का जो साइंटिफिक नेम है वो है टैकोमिला स्टेनोसिस। अगर आपने राजस्थान का static gk का वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि रोहिडा का जो साइंटिफिक नेम है वो है टैकोमिला स्टेनोसिस। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 36, which of the following Rajput king was awarded the title of Farzand by Akbar? कौन से राजपूत किंग थे जिन्हें फर्जंद टाइटल से अकबर ने अवार्ड दिया था? तो आंसर हो जाएगा आपका option A Mansingh one. Mansingh one ये एक राजपूत किंग थे जिनको फर्जंद टाइटल से अकबर ने नवाजा था। ये आपको पूछा जा रहा है कि फर्जंद जो टाइटल है उससे कौन से राजपूत किंग को नवाजा गया था, तो वो थे मानसिंह वन। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 37, which of the following pair of district with the fort and its location is not correctly match? Kumbhalgarh fort जो है, कुंभलगढ़ फोर्ट जो है वो राजसमंद में है। यस, ये करेक्ट है।
मेहरानगढ़ फोर्ट जो है वो जोधपुर में है, ये भी करेक्ट है। जूनागढ़ फोर्ट जो है सेशन के स्टार्टिंग में ही बताया था बीकानेर में है, यहाँ पे बूंदी दिया हुआ है इसलिए रॉन्ग हो जाएगा। तो ऑप्शन सी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर बन जाएगा। अगर आपने सेशन कॉन्सेंट्रेशन से देखा होगा तो स्टार्टिंग में ही एक हमने पढ़ा था कि जूनागढ़ फोर्ट को चिंतामणि के नाम से भी फेमस है, ठीक है। तो तब मैंने आपको बताया था कि ये जो जूनागढ़ फोर्ट जो है उससे वो जो है वो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। तो ये यहाँ पे दिया हुआ है बूंदी, तो ये क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। और रणथम, रणथंभौर जो है वो सवाई माधोपुर में है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 38, which district of Rajasthan does not touch the boundary of Pakistan? इनमें से कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट जो है पाकिस्तान के साथ अपनी बाउंड्री शेयर नहीं करता है? तो आंसर हो जाएगा आपका अलवर, ठीक है। क्या हो जाएगा? अलवर, क्योंकि आप देख रहे होगे श्री गंगानगर पाकिस्तान दिख रहा होगा और आपको राजस्थान का मैप भी दिख रहा होगा। श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, ये तीनों जो है ये राजस्थान के साथ अपनी बाउंड्री जो है वो शेयर करते हैं। और अलवर जो है वो यहाँ पर है, ठीक है। अलवर जो है वो यहाँ पर है, वो हरियाणा के साथ शेयर करता है, वो पाकिस्तान के साथ नहीं करता है। इसलिए आपका जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन डी हो जाएगा कि अलवर पाकिस्तान के साथ अपनी बाउंड्री नहीं शेयर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 39, match list 1 with list 2 and select your answer from the codes given below. सबसे पहले है पांडुपुल वाटरफॉल। पांडुपुल वाटरफॉल जो है वो अलवर डिस्ट्रिक्ट में आता है, ठीक है। देन है लुंका रनसार लेक। लुंका रनसार लेक जो है वो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में आता है एंड फतेह सागर लेक जो है वो उदयपुर में आता है, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाएगा option A, B two, C three and D one इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 40, with which game is the term sand trap associated? Sand trap ये जो टर्म है ये कौन से गेम से एसोसिएटेड है? तो आंसर हो जाएगा आपका golf, option E correct answer हो जाएगा। ये जो टर्म है ये गोल्फ से रिलेटेड है, सैंड ट्रैप। नेक्स्ट क्वेश्चन है Who among the following was awarded by Padma Shri in 2021 from Rajasthan? Rajasthan से पद्मश्री जो अवार्ड दिए गए 2021 के, वो किसे दिया गया है, किसे दिया गया है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लखा खान। लखा खान के साथ अर्जुन सिंह शेखावत को भी दिया गया, श्याम सुंदर पालीवाल को भी दिया गया और लखा खान को भी दिया गया, ठीक है। लेकिन बाकी ऑप्शंस जो यहाँ पे थे वो हमारे करेक्ट नहीं थे, इसलिए हमने ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर चूज, अ, सेलेक्ट किया। ऑप्शन बी आंसर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि पद्मश्री अवार्ड 2021 का राजस्थान में से 3 लोगों को दिया गया है, अर्जुन सिंह शेखावत, श्याम सुंदर पालीवाल एंड लखा खान। इन 3 लोगों को दिया गया है पद्मश्री अवार्ड 2021 का। और लखा खान को क्यों दिया गया? उनको in the field of art दिया गया, ठीक है। वो एक सारंगी प्लेयर है, तो उनको आर्ट के फील्ड में दिया गया है पद्मश्री अवार्ड, ठीक है। और अर्जुन सिंह शेखावत को लिटरेचर के लिए दिया गया और श्याम सुंदर पालीवाल को किस लिए दिया गया? उन्होंने 4 लाख सैपलिंग्स को वहां पर क्या किया है, प्लांट किया है, इसलिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है। एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए उन्हें ये अवार्ड दिया गया है, वो राजसमंद से बिलोंग करते हैं। तो बढ़ते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा question number 42। Consider the following statement. The latitudinal extent of Rajasthan is 23.3 south to 30.12 north. अब हमें ये स्टेटमेंट को पढ़ना है, आफ्टर दैट हमें आंसर क्या करना है, which of the following statement above is correct, कौन सा करेक्ट है ये हमें बताना है। तो सबसे पहला स्टेटमेंट क्या बोला है कि जो राजस्थान का लैटिट्यूडनल एक्सटेंट जो है वो है 23.3 साउथ टू 30.12 नॉर्थ, जो कि गलत है। लैटिट्यूड क्या होता है, हॉरिजॉन्टल होता है। हॉरिजॉन्टल लाइंस को हम बोलते हैं लैटिट्यूड। अब आपको ये ध्यान में रखना है कि 23.3 नॉर्थ टू 30.12 नॉर्थ ही है, साउथ टू नॉर्थ नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे साउथ होने की वजह से ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगर यहाँ पे 23.3 एन टू 30.12 नॉर्थ होता तो ये करेक्ट हुआ होता, तो ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। देन ऑप्शन बी क्या है, the longitudinal extent of Rajasthan is 69.30 west to 78.17 east. Again ये भी गलत हो जाएगा। लॉन्जिट्यूडनल जो होती है वो वर्टिकल लाइंस होती है, आपको नजर आ रही होगी ये मैप में अगर आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे तो वर्टिकल लाइंस को लॉन्जिट्यूडनल एक्सटेंट बोला जाता है। पूरे ग्लोब पे राजस्थान की क्या स्थिति है वो हम लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड से मेजर करते हैं। तो लॉन्जिट्यूडनल में क्या बोला उन्होंने, 16.30 west to 78.17 east. West होने की वजह से ये गलत हो जाएगा, वो ईस्ट में ही है। जिस तरह लैटिट्यूड नॉर्थ टू नॉर्थ है उस तरह लॉन्जिट्यूड ईस्ट टू ईस्ट है। वेस्ट होने की वजह से ये भी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है the total area of Rajasthan is three lakh forty two two hundred and thirty nine square kilometre, तो ये करेक्ट हो जाएगा। ये मैंने आपको अपने पिछला वीडियो देखा होगा तब भी बताया था कि राजस्थान का जो टोटल एरिया है वो है three lakh forty two thousand two hundred and thirty nine square kilometre का, दैट इज 10.4 परसेंटेज, ठीक है। और राजस्थान का जो मैप का जो शेप है, जो राजस्थान दिखता है वो रोम्बस शेप का होता है, इरेगुलर रोम्बॉइड है वो, ठीक है। रोम्बस शेप का आपको नजर आ रहा होगा, रोम्बस कुछ इस तरह होता है, ठीक है, और उसी तरह कुछ हमारा राजस्थान का मैप है, ठीक है। तो ये भी करेक्ट हो जाएगा, दैट मीन सी और डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, ऑप्शन 2 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आपको समझ आया होगा latitudinal extent and longitudinal extent आपको ध्यान में रखना होगा। क्या होगा, बहुत से स्टूडेंट्स यहाँ पे ऑल ऑफ दिस गिवन है वो करके आ जाएंगे मार्क, बिकॉज यहाँ पे क्या हुआ है, पॉइंट्स जो है वो करेक्ट दिए हुए है 23.3 टू 30.12 एंड 69.30 Zero two seventy eight point one seven ये पॉइंट्स एग्जैक्टली करेक्ट है। बट यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात यह है, नॉर्थ टू नॉर्थ है और ईस्ट टू ईस्ट है। अगर जो भी लोग इसको प्रॉपरली देखेंगे वो इसका आंसर करेक्ट मार्क करेंगे, ठीक है। तो ऑप्शन टू इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सी एंड डी जो है वो करेक्ट है, ठीक है। बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 43, in UNESCO C stands for. UNESCO में सी क्या स्टैंड करता है? तो यूनेस्को का सबसे पहले फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. That means C जो स्टैंड करता है वो है कल्चरल। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 44, where is Nihar Khan की मीनार सिचुएटेड? निहार खान की मीनार जो है वो कहाँ पर है ये पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, कोटा में है निहार खान की मीनार। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 45, what is the headquarter of ASEAN which refers to association of South East dash. अब हमें यहाँ पे दो चीज़ें पूछी गई है कि असेन का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, साथ ही साथ उसका फुल फॉर्म हमें कंप्लीट करना है। तो असेन का जो हेडक्वार्टर है वो है जकार्ता इंडोनेशिया में और इसका फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 46, Sardar Samand irrigation project is situated on which river of Rajasthan? Sardar Samand irrigation project जो है वो राजस्थान की कौन सी रिवर के ऊपर सिचुएटेड है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुकरी रिवर के ऊपर सरदार समंद इरिगेशन प्रोजेक्ट जो है सिचुएटेड है। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देन है question number 47, which of the following is the capital of Spain? Spain की कैपिटल क्या है ये पूछा जा रहा है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन ई मैड्रिड। मैड्रिड जो है वो स्पेन की कैपिटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 48, match the list 1 with list 2 and select the answer from the codes given below. अब ये कुछ टूरिस्ट प्लेसेस है और उसके लोकेशन दिए हुए हैं। सबसे पहले है चौरासी खंभों की छतरी। चौरासी खंभों की छतरी जो है वो बूंदी डिस्ट्रिक्ट में है और ये जो है ये 84 पिलर्स की बिल्डिंग है, चौरासी खंभों की छतरी, जो कि बूंदी डिस्ट्रिक्ट में है। देन है दौलत बाग। दौलत बाग गार्डन जो है वो अजमेर डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, इसे शाहजहां ने बिल्ड किया था, ठीक है। लास्ट है लालगढ़। लालगढ़ जो है वो बीकानेर डिस्ट्रिक्ट में है। तो इसका आंसर हो जाएगा option B, A three, B two and C one. चौरासी खंभों की छतरी जो है वो बूंदी में है, दौलत बाग जो है वो अजमेर में है, लालगढ़ जो है वो बीकानेर में है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो आज हमने डिस्कस किए टोटल 48 क्वेश्चंस। आई होप आपको सारे क्वेश्चन समझ आए होंगे और पसंद भी आए होंगे। अगर आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना है, अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना नहीं है, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि नेक्स्ट जब भी वीडियो तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। So guys, thanks for watching and have a nice day.